अब नाव हाली में एज जैशंकर साब गए रश्या और रश्या से वापस भारत आते वक्त इन्होंने एक कंट्री को विजिट किया उस कंट्री का नाम है जॉर्जिया वी आप अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि जैशंकर साब जब जॉर्जिया में गए और इन्होंन हूँ भारत आता हूँ अब आपने देखा किस तरीके से जॉर्जिया के विदेश मंतरी ने बहुत ही रिस्पेटफुली जैशंकर साब के हाथ से वो बॉक्स लिया, उसके बाद कुछ प्रीस्ट ने वो बॉक्स लिया, फिर बहुत ही रिस्पेटफुली उन्होंने ओनर किया, यहाँ पे इस बॉक् रेलिक्स क्या होते हैं? कोई holy इंसान है, कोई काफी बड़ा इंसान है, religious perspective से अगर हम बात करें, तो उनकी जो कुछ हडिया है, कुछ उनके remains है, कुछ उनकी even belongings हो सकती है, तो उसको आप कहोगे रेलिक्स, तो ये बहुत ही important है आज के समय जॉर्जिया के लोगों के लिए ये special रेलिक्स किसके हैं? ये रेलिक्स हैं, केटेवान के, केटेवान एक टाइम पर रानी थी, काहेती रीजन की, ये आप कह सकते हैं, modern day जॉर्जिया का रीजन था, अब बड़ी simple भाशा में मैं आपको समझाओंगा, ये रानी थी, ये आज के समय इस रीजन को रूल करती थी, यहाँ पर, काफी बार इनके एमपायर पर अटाग हुआ, ओटोवन एमपायर से, सफाविद एमपायर से, हम यहाँ बात कर रहे हैं, 16, 17 संचरी की, इस दोरान एक बार सफाविद एमपायर ने काफी बड़ा एक अटाग यहाँ पर लॉंच किया, और लॉंग स्टोरी शॉ बताया यह जाता है, कि जब इन्होंने refuse किया कि Christianity नहीं छोड़ेंगी, तो इनको torture करके मारा गया था, प्रामेर लिए बात की जाती है, red hot pincers की, यह बहुत जादा भयाना तरीका होता है, किसी को torture करने का, skin जो है, skin उधारी जाती है, यहाँ पे red hot pincers से, तो कमशब्दों म पास इनके relics थे, और कुछ relics इनके पहुच गए Portugal में, जी हाँ, all the way to Portugal, अब Portugal से कई जो यहाँ पे traveler जबाए गोआ में, तो अपने साथ यह इनके यहाँ पर relics भी ले के आए, तो तब से लेकर अब तक इनके relics थे यहाँ पर गोआ में, तो इंडिया के पास यहाँ पर इ जीए, यह हमारे देश को बिलॉंग करती है, और हमारे बने बहुत special respect है हमारी queen के लिए, तो इंडिया ने आपर finally 2021 में, जो यहाँ पर relics हैं, यह दे दिये हैं Georgia के,